तो वेलकम बच्चों, होप सो आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है lens. तो बच्चों जान लेते हैं कि lens क्या है, कैसे कैसे वर्क करता है आपका, ठीक है। तो पहले मैं सिंपल इसकी डेफिनेशन लिख देता हूं और फिर आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। देखो lens होता है हमारा ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मीडियम, ठीक है, bounded by either two spherical surface, ठीक है, और one surface spherical and other surface plane। तो ये हो गई बच्चों सिंपल सी डेफिनेशन, ठीक है। अब देखो कंफ्यूज मत होना कि भाई बड़ी सी है, अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा तो बहुत इजी लगेगी आपको, ठीक है। कैसे देखो, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट आप पढ़ चुके हो, आपको पता भी है। ट्रांसपेरेंट मतलब जिससे कोई चीज हम आर पार देख सकते हैं, तो यानी कि ट्रांसपेरेंट सरफेस होता है, यानी कि तो यानी कि लाइट इससे पास हो सकती है। तो यानी कि हम लिख सकते हैं लाइट कैन पास, तो लाइट पास हो सकती है। दूसरा रिफ्रैक्टिंग, तो चैप्टर ही refraction पढ़ रहे हैं हम, है ना, टॉपिक refraction पढ़ रहे हैं, और refraction में क्या होता है, बैंडिंग ऑफ अ लाइट होती है, आइदर टुवर्ड और अवे, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यानी कि बेंडिंग होगी यहां पे लाइट की, लाइट बैंड होगी आपकी, ठीक है। नेक्स्ट मीडियम, तो मीडियम देखो बच्चों ग्लास का भी होता है आपका, और अब तो हमारे के पास फाइबर के भी lens आने लग गए हैं, है ना, फाइबर के lens भी होते हैं। तो डिपेंड करता है मीडियम कौन सा है, ठीक है, कौन सा मटेरियल यूज किया गया है आपका, ग्लास का या फाइबर का या कोई और आपका, ठीक है। Next bounded by either two spherical surface. अब स्फेरिकल मिरर हमने पढ़े थे ना, कर्व थे, तो वैसे ही या तो जो lens का सरफेस होगा वो दोनों ही साइड से स्फेरिकल होगा, ठीक है, या फिर एक साइड से स्फेरिकल होगा और दूसरी साइड से प्लेन होगा। अभी मैं आपको डायग्राम बनाऊंगा ना, उससे और क्लियर हो जाएगा आपको कैसे, ठीक है। अच्छा, lens में हमें जो पढ़ने हैं वो दो टाइप के पढ़ने हैं, ठीक है, दो टाइप के ही होते हैं हमारे पास। कौन कौन से, तो देख लेते हैं। काइंड, काइंड्स ऑफ lens. तो lens होता है हमारे पास, एक होता है कॉन्वेक्स, ठीक है, एक होता है हमारे पास convex lens फर्स्ट, और दूसरा होता है हमारे पास concave lens, ठीक है। अब ये कैसे दिखते हैं, जो कॉन्वेक्स होता है ना वो कुछ इस तरीके से होता है, इस तरीके से, ठीक है, ये दोनों तरफ से कर्व बना लो इसको, ऐसा दिखता है convex lens, ठीक है। जो कॉन्केव होता है वो कुछ हमें इस तरीके से दिखता है, है ना, बिल्कुल सही फिगर। चलो अब देखते हैं, तो यानी कि कॉन्वेक्स के बारे में हम देख के बता सकते हैं ना, यानी कि डिफरेंशिएट भी आता है भाई, differentiate between convex and concave lens. तो देखो भाई ये तो हो गया इनके, यानी कि किस तरह से दिखेंगे आपको। दूसरा जो convex lens है, जो बीच से मिडल से होता है थिक, और एजेस से, एजेस से, ठीक है, एजेस से होता है आपका थिन। कॉनकेव इसका उल्टा है, साफ दिखाई दे रहा है ना भाई, मिडल से तो क्या हो गया थिन, और एजेस से क्या हो गया थिक। क्लियर है? ठीक। अच्छा, जो convex lens होता है, जब लाइट इस पे पड़ती है, तो लाइट जब इस पे पड़ती है तो ये परफॉर्म करता है कन्वर्जिंग एक्शन, ठीक है। तो इसका होता है, और इसको हम Conversing lens भी बोलते हैं, जैसे हमने मिरर में पढ़ा था, ठीक है, उसमें concave lens था आपका कन्वर्जिंग, है ना, उसमें कॉनकेव मिरर था आपका कन्वर्जिंग, और जो कॉन्वेक्स था वो डाइवर्जिंग था। यहां पे उल्टा है, तो कंफ्यूज नहीं होना बच्चों, जिन्होंने वीडियो नहीं देखी है आपको शो रहा होगा स्क्रीन पे, क्लिक करो और पुरानी वीडियो जरूर देखो, क्लियर करो उन चीजों को, ठीक है। तो कॉनकेव हमारा क्या होगा, कॉनकेव को हम बोलते हैं डाइवर्जिंग, ठीक है, diverging lens, इसको हम diverging lens भी बोलते हैं। तो ये डिफरेंशिएट में भी आ जाएगा बच्चों, ठीक है। तो डिफरेंशिएट मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। एक और देख लो, एक और होगा इसका जो होता है कॉन्वेक्स का, कॉन्वेक्स का होता है रियल फोकस, और इसका होता है, ठीक है, वर्चुअल, वर्चुअल फोकस, ठीक है। अब मैंने आपका रियल फोकस और वर्चुअल फोकस लिख दिया ना, तो यानी कि जब लाइन यानी कि कन्वर्ज हो रही है तो यानी कि एक्चुअल में इंटरसेक्ट करेंगी convex lens में, ठीक है। हमने पढ़ा था कॉनकेव मिरर पे, कॉनकेव मिरर पे आपकी इंटरसेक्ट कर रही थी, रियल बन रही थी मैक्सिमम। यहां पे उल्टा है, बस केवल ये, ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना आपको। मिरर में कॉनकेव में रियल होती है मैक्सिमम, ठीक है, और lens में कॉन्वेक्स में होती है। तो कॉन्वेक्स का रियल फोकस तो रियल बनती ही तब है जब रे ऑफ लाइट एक्चुअल में इंटरसेक्ट होती है। वर्चुअल कब बनती है? जब हमें अपीयर होता है। क्लियर है चीज? ठीक है, कोई डाउट नहीं रखना है। चलो ये हो गया हमारे पास। आगे lens मैंने आपको बता दिए, कॉनकेव कॉन्वेक्स, ठीक है। अब इनके भी टाइप होते हैं। देखो lens हमने कौन से पढ़े, एक हमने पढ़ा convex lens और दूसरा हमने पढ़ा concave lens, ठीक है। कॉन्वेक्स को हम बोलते हैं साथ में क्या, कन्वर्जिंग, ठीक है, और लगा लो, इसे हम Conversing lens भी बोलते हैं, और इसको हम डाइवर्जिंग, ठीक है, diverging lens भी आता है। क्लियर है? ठीक है, अब इनके टाइप देख लेते हैं। ठीक है, तो पहला टाइप कॉन्वेक्स, जो मैंने पहला बनाया था आपका lens, कौन सा वाला, ये वाला। ठीक है, तो इसको हम बाय कॉन्वेक्स भी बोलते हैं। दूसरा टाइप, ठीक है, दूसरा टाइप हो जाएगा इसका इस तरीके से, इसको बोलते हैं प्लानो कॉन्वेक्स। और जो तीसरा है आपका, ठीक है, ऐसे और हल्का सा ये भी कर, तो इसको बोलते हैं हम कॉनकेवो, ठीक है, कॉनकेवो कॉन्वेक्स, ठीक है, कॉनकेवो कॉन्वेक्स। वैसे ही कॉनकेव के भी देख लो, पहला तो पहला वैसा ही होगा जो मैंने आपको दिखाया है, ठीक है, ये तो इसको बोलते हैं बाय concave lens. ठीक है, दूसरा देख लो ये, ठीक है, इसको थोड़ा ठीक बना लेता हूं, ये ऐसे और ये, ठीक है, इसको बोलते हैं प्लानो कॉन। तीसरा हो गया आपका, ठीक है, ऐसे, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे कॉन्वेक्सो कॉनकेव। क्लियर है? ठीक है, होप सो तीनों आपको समझ आ गई हो। ठीक है, दोनों के तीनों टाइप आपको क्लियर हो। अब देखो भाई, बाई कॉन्वेक्स, बाय बाय मतलब क्या होता है, बाय मतलब होता है दो, यानी कि रे ऑफ लाइट आपकी दोनों तरफ से इंसिडेंट हो सकती है, और जो सरफेस है वो दोनों तरफ से क्या है, कॉन्वेक्स है, यानी दोनों ही तरफ से क्या है, कन्वर्जिंग है। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे प्लेनो, प्लानो कॉन्वेक्स, नाम से पता चल रहा है, देखो बोलने की भी जरूरत नहीं, एक सरफेस कॉन्वेक्स, दूसरा प्लेन। ठीक है, डेफिनेशन में भी था ना, अदर सरफेस प्लेन, वही चीज। अब यहां पे क्या है, एक सरफेस कॉन्वेक्स है, दूसरा सरफेस कॉनकेव है। ठीक है, वैसे यहां देख लो, यहां पे बाय यानी कि दो, दोनों ही सरफेस कॉनकेव है आपके, यानी कि दोनों ही डाइवर्जिंग है, यहां से भी आ सकती है, यहां से भी आ सकती है रे ऑफ लाइट, कोई डाउट नहीं। ठीक है, अब प्लानो में आ जाओ, तो प्लानो में क्या है, एक सरफेस कॉनकेव, दूसरा प्लेन सरफेस। इसका आ जाओ तीसरे में, तो एक सरफेस आपका कॉन्वेक्स, दूसरा कॉनकेव। क्लियर है? होप सो आपको यानी कि कॉन्वेक्स और कॉनकेव के टाइप्स क्लियर हो गए हो आपके। तो अब देख लेते हैं convex lens का कन्वर्जेंट एक्शन और concave lens का डाइवर्जेंट एक्शन। ठीक है, चलो फर्स्ट यानी कि convergent action of convex lens, ठीक है। देखो भाई, भाई हमारा convex lens कैसा होता है, ऐसे, लाइक दिस, ठीक है। अब रे ऑफ लाइट अगर यानी कि सीधी आ रही है तो सीधी निकल जाएगी, हम पढ़ चुके हैं ना, यानी कि भाई सरफेस से परपेंडिकुलर डालते हैं, ठीक है, सरफेस पे परपेंडिकुलर डालते हैं तो परपेंडिकुलर इस पॉइंट पे भी तो यही होगा, तो लाइट क्या है, बिना डाइवेशन के, ठीक है, बिना डिविएशन के सीधी निकल जाएगी, तो निकल गई सीधी। चलो नेक्स्ट एक और रे ले लेते हैं, ये हो गई रे, ठीक है, और एक नीचे से ये हो गई रे। अब ध्यान रखना कि ये एयर है, ठीक है, फिर ग्लास है आपका और फिर एयर है आपकी, तो यानी कि भाई रेयर से डेंसर जा रही है तो इस पर नॉर्मल डलेगी, ठीक है, वो आपको मैं बाद में बताऊंगा, अभी केवल कन्वर्जेंट एक्शन देख लो, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे से हल्की बेंड होगी, ठीक है, नॉर्मल डलेगा, फिर अवे फ्रॉम द नॉर्मल, फिर दोबारा बेंड होगी आपकी और यहाँ मिलेगी, वैसे ही यहाँ होगा, ठीक है। इस पे भी आप नॉर्मल डालोगे, टूवर्ड्स द नॉर्मल बेंड होगी आपकी, फिर नॉर्मल डालोगे, फिर अवे फ्रॉम द नॉर्मल और यहाँ इंटरसेक्ट करेगी। और मैंने आपको बताया था convex lens का होता है रियल फोकस, इंटरसेक्ट कर गई तो रियल फोकस होगा इसका, ठीक है। आगे डिस्कस करेंगे और अच्छे से, ठीक है। आप करके देख सकते हो कि भाई यहाँ पे डालो आप नॉर्मल, ये नॉर्मल, इस पे भी नॉर्मल, ठीक है, नॉर्मल डाली तो क्या होता है, जब रेयर से डेंसर जाती है तो रे ऑफ लाइट बैंड होती है टूवर्ड्स द नॉर्मल, तो टूवर्ड्स द नॉर्मल बैंड हो गई ना, ठीक है, नॉर्मल की तरफ झुक गई। अब यहां पे डालो, ये हो गया नॉर्मल, तो जब डेंसर से रेयर जाती है तो लाइट क्या करती है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो हो गया ये अवे फ्रॉम द नॉर्मल, ठीक है। वैसी सेम कंसेप्ट इसमें लगा, तो ये क्या हो गया, convergent action of a convex lens, यानी किस तरह से कन्वर्ज होगी रे ऑफ लाइट, ठीक है। आप यहां से भी दिखा सकते हो क्योंकि दोनों सरफेस इसके, इसे हम क्या बोलते हैं, बाय कॉन्वेक्स भी, तो यहां से भी आप दिखा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो ये हो गया। दूसरा हमें देखना है divergent, divergent action of concave lens, ठीक है। अब concave lens कैसा है वो मैंने आपको बताया इस तरीके से, ठीक है। ये तो एक रे ऑफ लाइट सीधी निकल जाएगी, ठीक है। एरो दिखा सकते हो आप, ऐसे एरो दिखाओ तो ठीक है, एक तरह से जरूर दिखा, एरो जरूर दिखाओ, ठीक। तो ये हो गई आपकी। अब अगेन एक रे ऑफ लाइट ये और एक रे ऑफ लाइट ये, इंसिडेंस हो गई, ठीक है, इंसिडेंट। अब यानी कि नॉर्मल डाल देते हैं इस पर, ठीक है। नॉर्मल हमेशा सरफेस पर डलेगा, ठीक। तो यानी कि सरफेस पे नॉर्मल डालेंगे अब हम, तो रे ऑफ लाइट क्या होती है, टूवर्ड्स द नॉर्मल, इस पे बैंड हो जाएगी, ठीक है। थोड़ा सा सही कर लेता हूँ, तो टूवर्ड्स द नॉर्मल बैंड हो जाएगी आपकी, ठीक है, हल्की सी बैंडिंग। अब यहाँ पे नॉर्मल डालेंगे हम इस सरफेस पे, तो क्या होती है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो अवे निकल जाएगी, हो गया डाइवर्ज, ठीक है, वही चीज यहाँ पे, तो नॉर्मल डालेंगे अब हम, ठीक है, इस पे डालेंगे इस तरीके से, ठीक है, ये हो गया नॉर्मल। तो लाइट क्या होगी, टूवर्ड्स द नॉर्मल बैंड। फिर हम डालेंगे नॉर्मल, तो क्या होती है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो ये हो गया concave lens का डाइवर्जिंग डायरेक्शन। होप सो ये क्लियर हो अच्छे से, ठीक है। नॉर्मल हमेशा सरफेस पे डलेगी, ठीक है। बहुत क्लियर बनाया मैंने डायग्राम आपके लिए, ठीक है। ड्राइंग अच्छी नहीं है लेकिन मेरे अकॉर्डिंग बहुत क्लियर है, ठीक। होप सो आपको समझ आ गया हो convergent action of convex lens and divergent action of concave lens. चलो अब करते हैं कुछ technical terms related to convex and अब देख लेते हैं बच्चों technical terms related to lenses. तो कौन कौन से lenses? Convex concave, दो ही lens तो हमारे पास, ठीक है। टेक्निकल टर्म बहुत ईजी सी है और मैं डायग्राम बना दूंगा ना तो वो और ईजी हो जाएंगे, ठीक है। चलो तो एक है हमारे पास convex lens, ठीक है, दूसरा है हमारे पास concave lens, ठीक है। चलो देखो इसे ध्यान से देखो, ये आपको और हेल्प करेगा समझने में। ये कॉनकेव का, ठीक है। चलो अब ये हमने स्फीयर बनाया है, ठीक है, तो इनके सेंटर भी होंगे। तो ये ले ले, ये होगा C1, ये C2, ठीक है, और ये लाइन जा रही है, ये सब मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये ले लो O, ठीक है, ये हो जाएगा आपका C1, C2, ये हो गया आपका O, ठीक है, ये आपका O है। तो ये सब मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। चलो अच्छा, और चलो पहली जो टेक्निकल टर्म है वो है आपकी सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर तो क्या लिखोगे definition? It is a centre of sphere, sphere का centre, whose part, whose part is the lens surface. Clear है ये चीज, ठीक है। अब लिख सकते हो, ये इसकी डेफिनेशन बताई मैंने आपको, ठीक है। सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या हो गया? It is the centre of a sphere whose part is the lens surface. ये दोनों के लिए, ठीक है, दोनों में क्या स्फीयर बना हुआ ना हमारा, दोनों में स्फीयर बना है, यानी कि जो स्फीयर का सेंटर है, ठीक है, स्फीयर का जो सेंटर है उसका जो पार्ट है, ठीक है, उसका पार्ट क्या है, lens का सरफेस है। अब ध्यान रखना है सेंटर ऑफ कर्वेचर आपका convex lens का राइट साइड पे होता है C1 और C2 लेफ्ट साइड पे, ठीक है। दो सेंटर ऑफ कर्वेचर हैं, कॉन्वेक्स का C1 होता है राइट पे और C2 होता है लेफ्ट पे। वैसे ही कॉनकेव को देखोगे तो कॉनकेव का C1 होता है लेफ्ट पे और C2 होता है राइट पे बच्चों। क्लियर है ये चीज, कोई डाउट नहीं इसमें। नेक्स्ट टर्म आती है आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो बच्चों रेडियस ऑफ कर्वेचर आप देखो तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा? तो रेडियस ऑफ कर्वेचर भाई it is the radius of a sphere whose part is the lens surface, same to same definition, कोई डाउट नहीं, ठीक है। चलो ये हो गया। अच्छा, थर्ड principal axis. तो principal axis क्या होगी आपकी, ठीक है, तो principal axis आपकी a line passes, line passes through the two centre of curvature, यानी कि जो लाइन पास हो रही है दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर से, उसको हम बोलेंगे principal axis. Line passes from both the centre of curvature, जो लाइन दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है उसको principal axis. क्लियर है? अब ये जो ओ है, ठीक है, फोर्थ जो ओ है उसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। सिंपल लैंग्वेज में इसको समझो तो ऑप्टिकल सेंटर हो गया आपका, यानी कि lens का सेंटर, ठीक है। जैसे मिरर में था पोल, मिरर का सेंटर, वैसी lens का जो बिल्कुल सेंटर होगा ऑप्टिकल सेंटर, उसको हम ऑप्टिकल सेंटर बोलेंगे, ठीक है। lens का जो सेंटर पार्ट होगा आपका उसको हम ऑप्टिकल सेंटर बोलेंगे, ठीक है। इसके बारे में भी बातें बताता हूं मैं आपको, ठीक है। कुछ ऑप्टिकल सेंटर के बारे में बताता हूं, ठीक है, ध्यान से देखो ऑप्टिकल सेंटर के बारे में, ठीक है बच्चों। तो ये हो गया आपका convex lens, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर जो ओ है आपका वो principal axis पर लाई करेगा, और principal axis क्या बोली थी मैंने, C1 और C2 से जो लाइन पास हो रही है, ठीक है। चलो यहां से ray of light incident, normal towards the normal, ठीक है, टूवर्ड्स द नॉर्मल बैंड होगी आपकी, नॉर्मल और अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो हल्की सी बेंडिंग है, ठीक है, हल्की सी बेंडिंग है। वैसे ही, वैसे ही बेंडिंग आपकी कॉन्केव में भी होगी, ठीक है। तो यहां पे भी आपका principal axis होगा, इसको ओ ले लेते हैं, ये C2 हो गया, ये C1 हो गया, तो यहां पे भी रे ऑफ लाइट होगी आपकी, ठीक है। तो टूवर्ड्स द नॉर्मल यानी कि बेंड हो जाएगी हल्की सी आपकी, ठीक। और फिर यहाँ पे हम नॉर्मल डालेंगे तो बेंड हो जाएगी अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो बेंडिंग यहाँ पे भी है, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में जब आप रे डायग्राम बनाओगे ना, ठीक है, उसमें कोई बेंडिंग शो ही नहीं करोगे, यानी कि इस तरीके से, ठीक है, ये हो गया, रे ऑफ लाइट आई आपकी तो सीधा सीधा निकल गई वैसी, ठीक है, ये हो गया आपका, तो सीधा सीधा निकल जाएगी आपकी, कोई बेंडिंग नहीं होगी अगर रे ऑफ लाइट आपकी ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है। क्लियर है चीज? अब क्यों होगा ऐसा? ठीक है, जो एक्चुअल में lens होता है ना बहुत छोटे छोटे होते हैं, यहाँ पे तो मैंने आपको इतना बड़ा करके बता दिया ना, है ना, तो यानी कि जो बेंडिंग होती है वो एक तरह से नेग्लिजिबल होती है, उसको हम इग्नोर कर सकते हैं। इसलिए जब भी आप रे डायग्राम बनाओगे, ठीक है, आगे हम जो रे डायग्राम बनाएंगे उसमें ऑप्टिकल सेंटर से लाइन पास हो रही तो सीधा, कोई बेंडिंग नहीं। क्लियर है चीज? ठीक है, तो हंसो, ठीक है, सैड से मतलब सीरियस मत हो, मस्ती में पढ़ो, बिल्कुल चीजें क्लियर भी होते चलेंगे बच्चों। ठीक है, कुछ थोड़ी बताया मैंने, आपकी बेंडिंग मैंने दिखाई कि बेंडिंग होती है, एक्चुअल में बेंडिंग होती है, बट lens बहुत छोटा है, नेग्लिजिबल बेंडिंग है, बहुत ना के समान, तो रे ऑफ लाइट सीधा सीधा पास हो जाएगी ऑप्टिकल सेंटर में आपकी, वो है प्रिंसिपल फोकाई। ठीक है, सो जो नेक्स्ट है आपकी वो है प्रिंसिपल फोकाई। ठीक है, अब देखो प्रिंसिपल फोकाई आपकी जो lens है आपका, भाई convex lens लो या concave lens लो, रे ऑफ लाइट मैंने आपको बताया भाई दोनों तरफ से, यहां से भी और यहां से भी आ सकती है, तो यानी कि lens के जो फोकाई होते हैं वो दो फोकाई होते हैं। ठीक है, यानी कि दो प्रिंसिपल फोकाई होते हैं lens के। सो फॉर कॉन्वेक्स, ठीक है, convex lens के लिए, convex lens के लिए, ठीक है, ये हो गया आपकी प्रिंसिपल एक्सिस, तो जो फोकाई होता है एफ वन, ठीक है, फर्स्ट फोकल, ठीक है, फर्स्ट फोकल फोकस पॉइंट आपका left hand side principal axis से लाइट रे इससे निकलेंगी, ठीक है, और आफ्टर refraction पैरेलल हो जाएंगी। क्लियर है? ठीक है, convex lens के लिए जो फर्स्ट फोकस है आपका, फर्स्ट फोकस है प्रिंसिपल एक्सिस पर लाई कर रहा है, रे ऑफ लाइट उससे निकली है, आफ्टर refraction पैरेलल हो जाएंगी प्रिंसिपल एक्सिस से, कोई डाउट। concave lens, तो concave lens इस तरीके से होता है आपका, ठीक है, ये हो गई प्रिंसिपल एक्सिस, तो रे ऑफ लाइट इंसिडेंट है, ठीक है, lens पे इंसिडेंट है और after refraction parallel, after refraction parallel, और अपीयर होंगी कि जो इंसिडेंट लाइट थी वो मीट हो रही है आपकी, ठीक है, ये हो गया इसका एफ वन। और मैं आपको बता चुका हूं कॉन्वेक्स का रियल फोकस, कॉनकेव का वर्चुअल फोकस। यहाँ पे रे ऑफ लाइट अपीयर हो रही है, एक्चुअल में इंटरसेक्ट नहीं हो रही है। ठीक है, क्लियर है प्रिंसिपल फोकाई? ठीक है, ये हो गया हमारा फर्स्ट फोकल पॉइंट, ठीक है, या फर्स्ट फोकल, ठीक है, फर्स्ट फोकस आपका। सेकंड फोकस डिस्कस कर लेते हैं, तो अब कर लेते हैं next technical term, that is फोकल प्लेन। तो ये क्या होगी आपकी सिंपल सी perpendicular to the principal axis and passes through focus, ठीक है, फोकस से पास हो रही है आपकी। ठीक, देखो डायग्राम से, डायग्राम से ध्यान से देखो और समझ आएगा। ये होगा convex lens, ठीक है, ये हो गया आपका एफ टू। अब रे ऑफ लाइट जो ही थोड़ी पैरेलल ही आएंगी, है ना, ऐसे भी तो आ सकती हैं इस तरीके से, तो क्या होंगी, इस तरीके से मीट करेंगे आपकी। तो लाइन क्या बोली, अब देखो definition, perpendicular to the principal axis, तो यहां से perpendicular line passes through focus, ठीक है, तो ये हो जाएगा एफ टू है ना, तो ये हो जाएगा क्या, सेकंड फोकल प्लेन, ठीक है। अगर नेक्स्ट की बात करें भाई सेकंड वाले की, तो एफ वन यहां होता है आपका, तो अगर मैं इसमें बोलूं कि रे ऑफ लाइट यूं गिर रही है आपकी, ठीक है, और आफ्टर refraction यहां आके मीट करेगी तो लाइन, तो ये हो गया first focal plane. Similarly concave के भी यही, ठीक है, line perpendicular to principal axis and passing through focus, ठीक है, फर्स्ट से पास होगी तो फर्स्ट फोकल प्लेन, सेकंड के पास होगी तो सेकंड फोकल प्लेन, ठीक है। चलो नेक्स्ट टेक्निकल टर्म पे आ जाओ, ठीक है, इजी सी है ये। नेक्स्ट टेक्निकल टर्म हो जाएगी आपकी, दैट इज क्या, फोकल लेंथ। अगेन देख लो convex lens, ठीक है, ये हो गया आपका सेकंड फोकस, ठीक है। तो ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है, फोकस का जो डिस्टेंस होगा उसको बोलेंगे फोकल लेंथ, और उसको हम शो करते हैं एफ से। तो ये हो गया एफ टू। एफ वन से बोले तो इसका जो डिस्टेंस होगा वो होगा आपका एफ वन, ठीक है, या हम इसको ऐसे लिख लें O F one equal to F one, O F two equal to F two, ये रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर? नाउ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट उन्हें डिस्कस कर लेते हैं जो आपको ध्यान रखने हैं और आपको हेल्प करेंगे मार्क्स स्कोर करने में। तो मार्क्स की बात आती है तो एकदम से कान खड़े हो जाते हैं, है ना। तो कुछ बातें जो हमें ध्यान रखनी है बच्चों उन्हें देख लेते हैं। तो मैं आपको पहला बता चुका हूं, अगर यानी कि lens के दोनों ही तरफ सेम मीडियम है तो जो डिस्टेंस होगा ऑप्टिकल सेंटर से, यानी कि O F one equal to O F two होगा या फिर F one equal to F two होगा, यानी कि न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल वैल्यू या इनकी जो लेंथ होगी वो इक्वल होगी अगर मीडियम lens के दोनों तरफ सेम है। क्लियर है चीज? नेक्स्ट आ जाओ, When we से focus, जब भी हम फोकस की बात कर रहे हैं ना बच्चों, अगर हमने फोकस बोला इट मींस हम सेकंड फोकल लेंथ की बात कर रहे हैं या सेकंड फोकल पॉइंट की बात कर रहे हैं। जब भी फोकस वर्ड कहीं यूज हुआ है तो वो आपके यानी कि ऑटोमेटिकली नोन होना चाहिए कि सेकंड फोकल पॉइंट की बात हो रही है। और जो डिस्टेंस भी होगी यानी कि जो फोकल लेंथ भी होगी वो भी किसकी होगी, एफ टू की बात हो रही होगी। ठीक है, तो इसमें बाबा कंफ्यूज नहीं होना है आपको, यानी कि न्यूमेरिकल में या किसी भी चीज में अगर फोकस की बात कर दी आपकी तो वो सेकंड फोकस की बात हो रही है, और वैसे ही फोकल लेंथ की बात करी तो सेकंड फोकल लेंथ की बात हो रही है। क्लियर है इतना? ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। ये मैं आपको बता चुका हूं भाई, कॉन्वेक्स का क्या होता है, रियल फोकस, और कॉनकेव का क्या होता है, वर्चुअल फोकस। क्यों होता है ये मैं आपको बता चुका हूं। एक्चुअल में इंटरसेक्ट करती है रियल फोकस, अपीयर होती है वर्चुअल फोकस। क्लियर है ये चीज? फोकल लेंथ होती है lens की वो दो फैक्टर पे डिपेंड करती है। ठीक है, देखो कौन कौन से, ठीक है, आ, focal length of a lens depends on two factor. देखो कौन कौन से, ठीक है, पहला refractive, refractive index of a material of lens relative to surrounding. ठीक है, यानी कि अगर मैं lens को, lens को मैं एयर के जगह पानी में डाल दूं, if lens is put in water instead of air, तो जो फोकल लेंथ होगी ना बच्चों, focal length of a lens increases. ठीक है, एग्जाम में पूछ लेते हैं ये कि हमने lens को पानी में डाल दिया तो फोकल लेंथ में क्या फर्क पड़ेगा, तो आपको पता होना चाहिए, इंक्रीज कर जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट होता है आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर। ठीक है, इस पे भी डिपेंड करता है। कैसे, जो आपका थिक lens होगा, ठीक है, थिक जो lens होगा उसकी जो फोकल लेंथ होगी, ठीक है, फोकल लेंथ होगी उसकी, वो क्या होगी, लेस होगी कंपेयर टू थिन lens की। ठीक है, थिन lens की फोकल लेंथ, ठीक है, मोर होगी। मटेरियल सेम रहना चाहिए। ठीक है, same material. ठीक है, क्लियर है भाई। फोकल लेंथ किन किन पे डिपेंड करती है, एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, दूसरा radius of curvature. Refractive index यानी कि अगर हमने यानी कि lens को किसी और मीडियम में डाल दिया तो उसकी जो फोकल लेंथ होती है उसमें चेंजेस आते हैं। जैसे मैंने आपको बताया भाई पानी में डाल दिया तो यानी कि जो उसकी फोकल लेंथ है क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। वैसी रिफ्रैक्ट जो आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर है, ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर आपका थिक lens है, ठीक है, थिक lens है तो उसकी जो फोकल लेंथ होगी लेस होगी, और अगर थिक थिन है आपका तो उसकी फोकल लेंथ ज़्यादा होगी, मटेरियल सेम रहना चाहिए। क्लियर है ये चीज़, ठीक है।
नेक्स्ट, अच्छा
फिफ्थ देख लो। तो अब क्वेश्चन ये भी पूछते हैं, अगर lens को कवर कर लें, lens इज कवर्ड, अगर हम lens को कवर कर लें तो क्या होगा, ठीक है, यानी कुछ पार्ट कवर कर लें, पूरा lens नहीं, कुछ पार्ट कवर कर लें, ठीक है, यानी कि मान लो मैंने इतना कवर कर लिया, अब जो रे ऑफ लाइट है वो इतने पार्ट में पड़ेगी ना, ठीक है, फोकल लेंथ में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक। Lens is covered so there is no change in focal length. तो फोकल लेंथ में बच्चों कोई फर्क नहीं पड़ेगा, केवल लाइट की जो इंटेंसिटी यानी कि जितना पोर्शन मिला लाइट को एंटर करने के लिए, ठीक है, लाइट एंटर करेगी, साइज, ठीक है, जो इमेज बन रही है उसकी शेप साइज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, केवल फर्क पड़ेगा उसकी इंटेंसिटी पे, ठीक है। वो ब्राइट बन रही होगी तो अब कम जगह मिली ना तो थोड़ी सी कम ब्राइट होगी। क्लियर है? फोकल लेंथ में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इमेज जो बन रही होगी साइज उसका यानी कि ठीक है रियल वर्चुअल जो भी है वो वैसी ही बनेगी, बट केवल इंटेंसिटी पे फर्क पड़ेगा। क्लियर है इतना? ठीक है। एक और ये बनाया था ना types of lens में ये वाला, ठीक है, अगर मैं इसका करूंगा तो इसका तो स्फीयर बन जाएगा, ठीक है, लेकिन अब इसका कैसे स्फीयर बनेगा, ये तो सीधी सीधी लाइन है, तो पूछ लेंगे यानी कि यार इसका क्या होगा रेडियस ऑफ कर्वेचर, तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, इन्फानाइट, ठीक है, तो ध्यान रखना इन्फानाइट रेडियस ऑफ कर्वेचर।
एक lens हमने
बच्चों केवल कंफ्यूज करने के लिए पूछे जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है, और पता भी होना चाहिए कायदे से भाई इस वाले का तो हमने बना दिया स्फीयर, लेकिन इसका क्या होगा, इसका कैसे बनाएंगे, तो इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो क्या होगा, इन्फानाइट होगा, क्योंकि लाइन तो, ठीक है, होप सो क्लियर है बच्चों। अगर आपको समझ आया तो लाइक करना है, साथ ही साथ क्या करना है, कमेंट करना है, ठीक है, और डाउट है तो, तो कमेंट करना ही है, ठीक है। Thank you.